नमस्कार, आइए आज हम एक बहुत ही रोचक अध्याय के बारे में जानेंगे जिसका नाम है शंकु परिच्छेद। जब इस अध्याय को पूरा पढ़ लेंगे तो हम क्या-क्या जान पाएंगे, आइए देखते हैं। इस अध्याय के अंत तक आप देख पाएंगे कि शंकु परिच्छेद वास्तव में क्या होता है। हम जान पाएंगे कि इसमें चार प्रकार के वक्र की आकृति बनती है और पहली आकृति वृत्त क्या होती है, कैसे बनती है, फिर परवलय कैसे बनता है, उसके बाद हम देखेंगे दीर्घ वृत्त और अंतिम में अति परवलय की आकृति कैसे बनती है और इसको हम आगे जान पाएंगे। तो आइए चलते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं शंकु परिच्छेद की। शंकु परिच्छेद के लिए आप थोड़ा सा ध्यान करें कि एक कोई स्थिर ऊर्ध्वाधर रेखा है और दूसरी एक रेखा है जो एक अचर कोण अल्फा बना रही है, कुछ इस तरह से। अब यदि हम इसके कोण को अचर रखते हुए और इसको हम घुमाएं और इस तरह से घुमा दे चाहें तो ये क्या होगा, घूम करके इस तरह की आकृति हमारे पास आ जाएगी और ये दो नापे बनेंगे, यानी दो कोण जैसे होंगे, एक अपर कोण एक निचला कोण। इसको अपर नापे और निचला नापे भी कहा जाता है। इसका जो ये बीच में है ये इसका वर्टेक्स यानी केंद्र कहलाता है। फिर जो हमने घुमाया था इसी से तो ये सारा बना था, इसलिए इसको हम जनरेटर अर्थात जनक भी कहते हैं। और जो ये ऊर्ध्वाधर रेखा है ये इसकी अक्ष कहलाती है। तो वास्तव में शंकु परिच्छेद फिर क्या हुआ? शंकु परिच्छेद हुआ अगर हम इस आकृति में एक तल समतल लेकर के और इसके हिस्से करें, इसको काटें तो कितने हिस्से बन सकते हैं, उसे हम परिच्छेद कहेंगे। परिच्छेद में ध्यान क्या रखना है कि एक तो ये कोण जिससे हमने घुमाया अचर होना चाहिए, दूसरा ये जो स्थिर रेखा है ये, तो अर्थात किसी भी लंबवृत्तीय शंकु की एक समतल द्वारा परिच्छेद करते हैं तो प्राप्त वक्रों को शंकु परिच्छेद कहते हैं। हम ऐसा भी कह सकते हैं कि यदि कोई बिंदु इस प्रकार से गमन करता है कि उसकी एक स्थिर ध्यान रखना, एक स्थिर बिंदु और स्थिर रेखा से यदि उनकी दूरी का अनुपात निश्चित हो तो ऐसे सभी बिंदु पथ को हम शंकु परिच्छेद कहते हैं। आइए और आगे चलते हैं। चार प्रकार की वक्र आकृति हमें इस तरह के समतल से किसी भी शंकु को परिच्छेद करने पर बनती है। सबसे पहली आकृति वृत्त की आकृति। वृत्त की आकृति में हमें क्या देखना है कि यदि मेरा ये समतल जिससे कि मैं इसको काट रहा हूं, अगर उसका कोण मैं बीटा ले लूं, ध्यान रखना ये जिससे हमने घुमाया था ये कोण है अल्फा, और हमने क्या किया है, ये जो तल है जिसे हम इसको काट रहे हैं उसका कोण मैंने मान लिया बीटा। यदि मैं इस स्थिर रेखा के इस तल को 90 डिग्री के कोण पर रखूं, अर्थात बिल्कुल लंबवत काटें, तब ये वृत्त बनता है। इसी प्रकार से यदि मैंने इस बीटा कोण को इस अल्फा कोण के बराबर कर दूं और बराबर करके अगर काटूं, तब ये इस तरह से परवलय अर्थात पैराबोला बनता है। और यदि मेरा ये वाला कोण जिससे कि मैं इसको काट रहा हूं वो अल्फा से तो बड़ा हो परंतु 90 डिग्री से छोटा हो, क्योंकि 90 के बराबर हुआ तो वृत्त बन जाएगा, इसलिए 90 से कम हो लेकिन इस अल्फा से बड़ा हो, तब वो बन जाएगा मेरा दीर्घवृत्त अर्थात इलिप्स। चौथा, यदि मैंने अल्फा से तो कम कर दिया लेकिन जीरो नहीं कर सकता, ध्यान करना, जीरो कर दिया तो वो ऊर्ध्वाधर रेखा के ठीक बिल्कुल पैरेलल हो जाएगा। ऊर्ध्वाधर रेखा के पैरेलल ना रखकर लेकिन जीरो से बड़ा हो लेकिन अल्फा से छोटा हो, तब वह बन जाएगा अतिपरवलय आकृति। इस प्रकार से इन चार आकृतियों के बारे में इस अध्याय में पढ़ेंगे। आइए आगे देखते हैं। पहला जो परिच्छेद हमने देखा था वो था वृत्त अर्थात सर्कल। इस सर्कल के बारे में आप सभी बचपन से पढ़ते चले आ रहे हो। आपने पढ़ा था कि वृत्त क्या होता है, तो ध्यान होगा कि किसी भी एक बिंदु से एक निश्चित दूरी पर जितने भी बिंदु होंगे उन सारे बिंदुओं के समूह को या समुच्चय को हम वृत्त कहते हैं। अर्थात यहां से मान लो एक बिंदु इतनी दूर है, दूसरा बिंदु इतनी दूर है, तीसरा इतनी दूर है, चौथा इतनी दूर है, ये अगर ये सब बराबर हो जाएं तो ऐसे तो और भी अनेक बिंदु हो सकते हैं। तो इन सभी बिंदुओं के बिंदु पथ को अर्थात इस तरह के बिंदुओं के समुच्चय को हम वृत्त कहते हैं। ये आप पढ़ते हुए आए हो। फिर इसमें क्या खास है आगे देखते हैं। लेकिन इसको आप क्या कहते थे? त्रिज्या आर। ये होता था वृत्त का केंद्र और ये हो गई वृत्त की परिधि। ये सारी जो शब्द हैं जो वृत्त के हैं वो आप पहले से ही बहुत बेहतर ढंग से जान चुके हैं। तो यहां हम क्या देखेंगे कि इस वृत्त का समीकरण कैसे निकले। अब वृत्त का समीकरण जानने से पहले आप सभी ने निर्देशांक ज्यामिति भी पढ़ी है और दूरी निकालना भी पढ़ा हुआ है, दो बिंदुओं के बीच की दूरी निकालना। इन दोनों का उपयोग करके हम इस वृत्त का समीकरण पता कर सकते हैं। कैसे देखते हैं। एक वृत्त मेरा बना हुआ है, इसका केंद्र है O और त्रिज्या है R। ये जो बिंदु हैं, अगर मैं ध्यान से देखें इसको, तो केंद्र से जो अगर ये मूल बिंदु पर है, ऐसे मान लेते हैं फिलहाल, मूल बिंदु यानी ग्राफ हो गया, और अगर ये ग्राफ हो गया तो यहां केंद्र पर O और इसके बिंदु हो गए जीरो जीरो। इसके बाद यदि आप देखें कोई बिंदु P है, इसके निर्देशांक आपने पढ़ लिए x y। इस बिंदु से P के बीच की दूरी ये त्रिज्या कहलाएगी, जिसको कि हम R कहते हैं। दो बिंदुओं की बीच की दूरी आपने पढ़ी है कि x2 minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर और उसका वर्गमूल, अर्थात OP जो कि R था, जब OP की दूरी पता कर लेंगे दूरी फॉर्मूला से, तो हम इस समीकरण को पता आराम से कर सकते हैं। कैसे देखते हैं। एक वृत्त, सामान्य वृत्त माना कि इसका जो केंद्र है वो है एच के। एक वृत्त के ऊपर कोई बिंदु P है, इसका जो निर्देशांक है वो है xy। अगर मैं इस वृत्त के केंद्र को P से मिला दूं तो ये मान लेते हैं कि इसकी त्रिज्या हो गई R। अब अगर दूरी फॉर्मूला से देखें तो हम क्या देखेंगे, OP की दूरी निकालनी है तो वह हो जाएगी x माइनस एच का होल स्क्वायर प्लस y माइनस के का होल स्क्वायर। और यदि मैं इसका वर्गमूल भी हटा दूँ तो बजाय आर के वो हो जाएगा मेरा आर स्क्वायर. अर्थात किसी भी वृत्त का समीकरण मेरे लिए बन गया x माइनस एच का वर्ग प्लस y माइनस के का वर्ग बराबर आर स्क्वायर. किसी भी वृत्त का समीकरण पता करने के लिए मुझे दो चीजों की आवश्यकता पड़ेगी, एच के यानी केंद्र के निर्देशांक, दूसरी जरूरत पड़ेगी कोई भी एक बिंदु जो वृत्त पर हो, पूरे वृत्त पर। ये हम जानते हैं कि ये एक्स वाई सभी बिंदुओं को एक प्रकार से रिप्रेजेंट कर रहा है, तो हमें अगर एक बिंदु दे रखा हो, केंद्र पता हो, तो हम वृत्त का समीकरण पता कर सकते हैं। यदि मान लो, जैसा हमने अभी थोड़ी देर पहले देखा था, केंद्र जीरो जीरो हो, आप जरा यहां देखें, केंद्र जीरो जीरो है तथा त्रिज्या आर है, तो ऐसे वृत्त का समीकरण क्या होगा? आप देखें, केंद्र यानी जो आपका एच के है उसका मान दे रखा है जीरो जीरो, अर्थात वृत्त जो बना हुआ है ये आप ऐसे मान लें ग्राफ के बीच में बना हुआ है और इसकी त्रिज्या दे रखी है आर, तो एच और के का मान जीरो होते ही समीकरण हो जाएगा एक्स की घात दो प्लस वाई की घात दो बराबर आर की घात दो। एक विशेष बात वृत्त के समीकरण में ध्यान में रखने की कि एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर के जो कोफिशिएंट हैं, ये जो संख्याएं हैं इसके बाद की, वो हमेशा बराबर होंगी, कभी भी अलग-अलग नहीं हो सकती। तो इस तरह से जिसका केंद्र जीरो जीरो हो, त्रिज्या आर हो, उसका समीकरण x square plus y square बराबर आर स्क्वायर. एक और देखते हैं कि यदि केंद्र माइनस तीन दो हो और त्रिज्या चार हो तो क्या होगा? केंद्र माइनस तीन दो अर्थात एच के हमें दे रखा है माइनस तीन दो और त्रिज्या आर का मान दे रखा है चार इकाई। अब इसके यदि वृत्त का हमें समीकरण पता करना है तो हम क्या करेंगे, x माइनस एच का मान माइनस तीन है इसलिए ये प्लस तीन हो जाएगा, घात दो जमा y के का मान जमा दो है तो y माइनस दो की घात दो हो गया बराबर आर स्क्वायर, आर यानी चार, तो इसका मान हो गया सोलह।
हो गया ना आसान? आइए आगे देखते हैं कि इसका और कैसे उपयोग हम इस समीकरण का कर सकते हैं। एक उदाहरण किताब में दिया हुआ है कि x की घात दो प्लस y की घात दो प्लस आठ एक्स प्लस दस वाई माइनस आठ बराबर ज़ीरो। यदि ये वृत्त का समीकरण है तो इसका केंद्र तथा त्रिज्या ज्ञात कीजिए। आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान देना है कि जी अभी तक तो हम पढ़ रहे थे एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, ये अचानक इसमें आठ एक्स और दस वाई भी आ गया, ये तो समीकरण ही नहीं है वृत्त का। बिल्कुल है। कैसे है इसको पहचानना सीख लो कि जैसे मैंने बताया था कि एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर के साथ जो कोफिशिएंट है अगर बराबर है, अर्थात एक है या दो है, दोनों में बराबर होना चाहिए, तो आप मान लेना कि वो वृत्त का समीकरण है। अब इसमें खास बात क्या है कि आठ एक्स भी दे दिया। आप सभी ने छठी से आठवीं तक गुणनखंड पढ़े हैं, उनका विस्तार भी पढ़ा है, तो एक बार ध्यान करें कि मुझे इसे पूर्ण वर्ग बनाना है तो कैसे बनाना। मेरे पास है x की घात दो जमा आठ एक्स, मैंने इसको और इसको लिया है अभी केवल। अगर मुझे इसको पूर्ण वर्ग बनाना है तो a square plus two A B तो दे रखा है, बी स्क्वायर यहां से गायब है। तो बी स्क्वायर निकालने का सबसे आसान तरीका कि जो भी x का कोफिशिएंट है उसका आधा करके वर्ग कर दो। आठ का आधा कितना होगा? चार। अर्थात मुझे केवल क्या करना है, चार का वर्ग सोलह इधर जोड़ना है और सोलह ही बराबर के बाद जोड़ना है। बराबर के दोनों तरफ अगर समान संख्या जोड़ी जाए तो कोई फर्क नहीं पड़ता। इसी प्रकार से आप देखें y स्क्वायर के साथ दस वाई है, अर्थात y स्क्वायर प्लस दस वाई। अब आप बता सकते हो आसानी से y का जो कोफिशिएंट है वो दस है, दस का आधा पांच, पांच का वर्ग पच्चीस, अर्थात मैं क्या करूंगा, दोनों साइड में पच्चीस जोड़ देंगे। एक माइनस आठ इधर दे रखा है, इसको मैं उधर ले जाऊंगा तो ये हो जाएगा जमा आठ। ये सभी को स्पष्ट हो गया होगा। इसके बाद आप एक बार इसको देखें यहां तक, x की घात दो प्लस आठ एक्स प्लस सोलह, ये क्या हो जाएगा? अगर आप देखें तो x प्लस चार का होल स्क्वायर जमा ये क्या होगा, y जमा पांच का वर्ग।
अब उधर क्या होगा उसे भी देख लेते हैं। ध्यान रखना वो भी वर्ग में होना चाहिए, लेकिन देखते हैं आठ पांच तेरह और छह उन्नीस, एक दो तीन और एक चार, उनचास। अर्थात ये हो गया मेरा उस समीकरण से किससे तुलना करेंगे हम? आप एक बार ध्यान करो, x माइनस एच का whole square plus y minus k का वर्ग बराबर आर स्क्वायर. इससे तुलना करके देखेंगे तो h का मान कितना आएगा? ध्यान करना यहां प्लस चार है, ये माइनस एच है, तो h का मान आ गया माइनस चार। K का मान कितना आएगा? माइनस पांच, और r का मान कितना आया? सात। इस प्रकार से आप लिख सकते हो। प्रश्न में पूछा था केंद्र का मान, अतः आप लिखेंगे केंद्र, केंद्र कितना हो गया? माइनस चार माइनस पांच। दूसरा पूछा था त्रिज्या, तो त्रिज्या कितनी हो गई हमारे पास? सात। बहुत ही आसानी से आप इस तरह के प्रश्नों को कर सकते हैं। आइए आगे चलते हैं। अब हम एक नई आकृति के बारे में जानेंगे जिसको कहते हैं परवलय अर्थात पैराबोला। आपने देखा शंकु परिच्छेद में यह भी बना था। इसमें खास बात क्या है कि एक निश्चित बिंदु है और एक ऊर्ध्वाधर रेखा है, वह भी स्थिर है। तो इन स्थिर रेखा और इस स्थिर बिंदु से बराबर दूरी पर जितने भी बिंदु होंगे उन सभी बिंदुओं के समूह को पैराबोला या परवलय कहते हैं। जैसे आप देखें, जितनी दूरी यहां है उतनी ही दूरी इस स्थिर रेखा से है, जितनी दूरी एफ पी थ्री की है उतनी ही बी थ्री पी थ्री की है। इधर भी जरूरी नहीं है, ऐसे भी देख सकते हैं, उतनी ही दूरी यहां से हो गई, जितनी नीचे है उतनी ही दूरी यहां से हो गई। अर्थात एक स्थिर बिंदु और एक स्थिर रेखा के मध्य बराबर दूरी पर जितने भी बिंदु होंगे उन सब बिंदुओं के पथ को परवलय कहेंगे, क्योंकि वहां पर इस तरह से एक आकृति बन जाती है। अब हम क्या करते हैं, इस नाभि से जो फिक्स बिंदु था, स्थिर बिंदु था, उसका नाम होता है नाभि अर्थात फोकस पॉइंट। और ये जो स्थिर रेखा है इसको कहते हैं डायरेक्ट्रिक्स अर्थात नियता। एक छोटा सा काम करते हैं, इसमें हम यहां से ऐसे एक सीधी रेखा खींचते हैं। सीधी रेखा खींचते ही इसमें जहाँ पर इस परवलय को ये काट रही है, ये इसका केंद्र कहलाता है। अगर मान लो मेरा एक ग्राफ इस तरह से हो गया तो ये मूल बिंदु ज़ीरो, माना कि इस नाभि के निर्देशांक हैं ए ज़ीरो। ध्यान रखें कि ओ एफ़ किसके बराबर होगा, यहाँ मान लो मैं पी लिख देता हूँ तो ये ओ पी के, अर्थात अगर यहाँ ए दूरी है तो ये दूरी हो गई माइनस ए। दूरी तो ए रही, लेकिन चूँकि नकारात्मक दिशा में आ जाता है इसलिए ये इसके निर्देशांक हो जाएँगे माइनस ए ज़ीरो। छोटा सा काम, वो क्या कि इसके जो ऊर्ध्वाधर रेखा है इसका समीकरण क्या होगा, तो आप जानते हो माइनस ए है इसका निर्देशांक, इसलिए इसका समीकरण हो जाएगा x बराबर माइनस ए, यानी नियता का समीकरण जो यहाँ पर फोकस बिंदु है उससे अपोजिट साइन लगा करके हम नियता का समीकरण पता कर सकते हैं। अब इस परवलय का समीकरण कैसे पता लगेगा? बहुत आसान है। हमने एक जो बिंदु था माना कि हम इसका निर्देशांक ले लेते हैं एक्स वाई, इस एक्स वाई निर्देशांक लेकर के और मैंने क्या किया, ये दूरी निकाली और ये दूरी निकाली, इन दोनों दूरियों को, इसके निर्देशांक हो गए मेरे माइनस ए ज़ीरो, मैंने इसके दूरी और ये दूरी जैसे ही मैं निकालूँगा बराबर करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स। इसी प्रकार से यदि मैं इस आकृति को मान लो दूसरी तरफ़ बना दूँ तो ये हमारी नियता हो गई। अब जो समीकरण बनेगा वो हो जाएगा वाई स्क्वायर बराबर माइनस फोर एक्स। अब ये फोर ए एक्स हुआ दूसरी साइड में। अगर मैंने इसी को मान लो वाई अक्ष पर बना देता तो नियता मेरी नीचे होती। इसका जो समीकरण होगा वो होगा एक्स स्क्वायर बराबर फोर ए वाई। और अगर इसी को मैंने वाई अक्ष के नीचे बना दिया होता, नियता इसकी ऊपर आ जाती, तो इस परवलय का समीकरण हो जाएगा एक्स स्क्वायर बराबर माइनस फोर ए वाई। तो ध्यान क्या रखना, यदि कोई परवलय एक्स अक्ष पर बन रहा है तब तो y स्क्वायर आएगा, और अगर वो y अक्ष पर बन रहा है तब x स्क्वायर आएगा। और एक आखिरी चीज कि अगर इस फोकस बिंदु से हमने एक रेखाखंड इस तरह से इस डायरेक्ट्रिक्स यानी नियता के समानांतर खींचा तो वह इस परवलय को दो बिंदुओं पर काटता है। इन दो बिंदुओं के बीच की दूरी ये आप देखें नाभि लंब कहलाती है। ये आई कहां से, ध्यान रखना है, फोकस बिंदु से एक सीधी रेखा खींची जो नियता के समानांतर थी, तब जाकर के इन दो बिंदुओं के बीच की दूरी नाभिलंब कहलाएगी, जिसका की मान चार ए के बराबर होगा। ध्यान आया ना? आइए कुछ प्रश्न देखते हैं। अब ये कुछ उदाहरण हैं, आप ध्यान करें, यहां y स्क्वायर बराबर आठ एक्स दे रखा है, आपको ये सब चीजें पता करनी है। ध्यान क्या रखना है, अगर y स्क्वायर है तो आप जानते हो x x के ऊपर हो गया, यानी y स्क्वायर बराबर चार ए एक्स से तुलना करेंगे, a का मान आराम से दो आ जाएगा। तो नाभि के निर्देशांक आराम से पता लग गए दो जीरो, नियता x बराबर माइनस दो, इस तरह से पता कर सकते हैं। अगला देखें, परवलय का समीकरण ज्ञात कीजिए, जबकि शीर्ष, शीर्ष जीरो है यानी केंद्र उसका जीरो है, तो यही समीकरण रहा। नाभि दे रखी है जीरो दो यानी y अक्ष पर है, तो x स्क्वायर बराबर चार ए वाई करके इसको भी पता कर सकते हैं। और लास्ट परवलय का समीकरण ज्ञात कीजिए, जबकि वह बिंदु इससे गुजरता हो यानी x और y का मान दे रखा है, इसे करके पता कर सकते हैं। आप लोग करें, निश्चित तौर पर आपको ये बहुत आसान लगा होगा, आप सारा अभ्यास कर सकते हैं। तो हमने आज क्या-क्या सीखा देखते हैं। हमने आज जाना कि शंकु परिच्छेद क्या होता है, इससे तल और स्थिर ऊर्ध्वाधर रेखा से किस तरह से आकृति बना सकते हैं, वृत्त और परवलय के बारे में हमने जाना और संबंधित कुछ उदाहरण किए, और इस पर आप आसानी से पूरा अभ्यास कर सकते हैं। मुझे पूरा विश्वास है आपको आनंद आया होगा। बहुत-बहुत धन्यवाद।